बचपन में पैरों पर नहीं हो पाती थी खड़ी, फिर भी बनी दुनिया की सबसे तेज धाविका-विल्मा रूडोल्फ की जीवनी। जिंदगी में संघर्ष और मेहनत करने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता, बशर्ते कोई भी काम सच्ची निष्ठा से किया जाए। वो कहते हैं कि यदि कोई काम सच्चे मन से किया जाए तो सारी कायनात उसे पूरा करने में आपकी मदद करती है। विल्मा रूडोल्फ ऐसी ही शख्सियत थी जिन्होंने दिव्यांग होने के बावजूद नामुमकिन शब्द को मुमकिन में बदल दिया था। विल्मा रूडोल्फ का जन्म 1940 में अमेरिका के टेनेसी प्रांत में एक गरीब परिवार में हुआ था। इनकी मां घर घर जाकर काम करती थी तो पिता कुली का काम किया करते थे। एक दिन अचानक से विल्मा रूडोल्फ को पैरों में बहुत तेज दर्द होने लगा, जिसके बाद उनके परिवार वाले इलाज करने के लिए अस्पताल ले गए। वहां जाकर उन्हें पता चला कि उनकी बेटी को पोलिया हो गया है और अब वह कभी चल नहीं पाएंगी। बचपन में जब विल्मा रूडोल्फ अपने भाई बहनों को खेलती हुई देखती थी तो उन्हें काफ़ी तकलीफ होती और कई बार रोने भी लग जाती थी। वह अपनी माँ से कहती हमें भी खेलना है। तब उनकी प्यारी माँ बड़े प्यार से कहती एक दिन ऐसा आएगा जब मेरी प्यारी बेटी अपने पैरों से दौड़ेगी। उनकी माँ हमेशा उनका आत्मविश्वास बढ़ाया करती थी। विल्मा रूडोल्फ की माँ की हालत पहले से खराब चल रही थी। उनके घर का गुजारा जैसे तैसे होता था, इसीलिए विल्मा रूडोल्फ को अच्छे अस्पतालों में इलाज कराने के लिए पैसे नहीं थे। घर पर माँ विल्मा रूडोल्फ को रोज़ाना एक्सरसाइज करवाती थी ताकि को पहले की तरह अपने पैरों पर खड़ी हो सके, लेकिन इतना आसान नहीं था। दो साल तक यही क्रम चलता रहा और धीरे धीरे उनके पैरों में जान आने लगी और उन्होंने फिर जिद करके ब्रेस निकलवा दिए और चलना प्रारंभ किया। कई बार तो चलते चलते गिर जाती थी, तब भी विल्मा रूडोल्फ उस दर्द को सहन करती थी, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और तेरह साल की उम्र में अपने भाई बहनों के साथ खेलना शुरू कर दिया था और फिर वह स्कूल जाया करती थी। विल्मा रूडोल्फ अब धीरे धीरे दौड़ने के प्रयास में जुट गई थी, लेकिन दौड़ते समय कई बार वह गिर जाती थी। तब उनकी प्यारी माँ मदद करने के लिए हाथ बढ़ाती थी और प्यारी बेटी विल्मा रूडोल्फ फिर से प्रयास करने में जुट जाती जुट जाती थी। एक बार स्कूल में खेल प्रतियोगिता रखी गई, तब उन्होंने दौड़ प्रतियोगिता में हिस्सा लिया, लेकिन वह सबसे अंतिम स्थान पर आईं। लेकिन विल्मा रूडोल्फ ने हार नहीं मानी और लगातार दौड़ प्रतियोगिता में हिस्सा लेती रहीं। हर बार असफल होने के बाद आखिरकार एक ऐसा भी दिन आया जब दौड़ प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया।
स्कूल की पढ़ाई खत्म करने के बाद उन्होंने ग्रेजुएशन के लिए टेनेसी राज्य विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। यहाँ उनकी मुलाकात कोच एंडी टेम्पल से हुई। विल्मा रूडोल्फ ने टेम्पल से मिलने के बाद अपनी इच्छा बताई और कहा वह सबसे तेज धावक बनना चाहती हैं, जिसके बाद उनके कोच टेम्पल ने उन्हें ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया। विल्मा रूडोल्फ ट्रेनिंग के दौरान काफ़ी मेहनत की और उन्होंने अपनी प्रैक्टिस एक भी दिन मिस नहीं होने दिया। अपनी मेहनत के दम पर आखिरकार उन्हें ओलंपिक में भाग लेने का मौका मिल ही गया। विल्मा रूडोल्फ का सामना ऐसी धाविका से था जिसे हराना बेहद ही मुश्किल था। पहली रेस 100 मीटर की थी, जिसमें विल्मा रूडोल्फ का सामना जोटा ह्यूइंग से था हुआ, जिसे विल्मा रूडोल्फ ने हराकर स्वर्ण पदक जीता। 1960 में रूस में हुए ओलंपिक में वे पहली अमेरिकन महिला बनी जिन्होंने एक ही ओलंपिक में तीन गोल्ड मेडल जीते। उन्होंने 100, 200 और 400 रिले रेस जीती और दुनिया की सबसे तेज दौड़ने वाली महिला बनी। विल्मा रूडोल्फ ने अपनी जीत का श्रेय हमेशा अपनी मां को दिया। उनका कहना था कि अगर उनका हौसला उनकी प्यारी मां नहीं बढ़ाती और कदम से कदम मिलाकर नहीं चलती तो आज इस मुकाम पर कभी नहीं पहुंच पाती। 1944 में विल्मा रूडोल्फ ने पूरी दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया, लेकिन उनकी कहानी हमारे लिए प्रेरणादायक है, क्योंकि जिस तरह उन्होंने दिव्यांग होने के बावजूद जो मुकाम हासिल किया वह बहुत ही मुश्किल था।